नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव Sanskrit की इस कक्षा में UP Board के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, आज हम जिस विषय के ऊपर चर्चा करेंगे उनका नाम स्वतंत्रता संग्राम में लिया जाता है और उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई में एक नारा घोषित किया था, जो नारा आज भी लोगों की जुबान पर है। तो वह नारा क्या था छात्रों? कि स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और इसे हम लेकर रहेंगे। जी हाँ छात्रों, आप सब सही समझ गए, हम बाल जी के विषय में बात कर रहे हैं। बाल जी कौन? बाल गंगाधर तिलक छात्रों। तो छात्रों, आज हम जिस अध्याय की चर्चा करने वाले हैं उसका नाम है बाल गंगाधर तिलक, अर्थात लोकमान्य तिलक कहा उनका नाम, दूसरा नाम था लोकमान्य तिलक। लोक क्यों? लोगों के दिलों में लोगों लोग भी एक एक जनता उन्हें मानती थी, इसलिए उनको लोकमान्य तिलक भी कहा गया। तो छात्रों, आइए देखते हैं हम लोग क्लास टेन Sanskrit दसवां पाठा लोकमान्य तिलक के विषय में का प्रथमांश। तो छात्रों, प्रस्तुत पाठ में पाठ परिचय, गद्यांशों का Hindi भाषा में अर्थ सहित संधि विच्छेद पर प्रकाश डाला है। छात्रों, लोकमान्य तिलक का पाठ परिचय इस प्रकार है कि स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम उसे लेकर रहेंगे। इस नारे का केवल सर्वप्रथम उद्घोष करने वाले बाल गंगाधर तिलक का नाम पूरे देश की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले भारत के महापुरुषों में सबसे आगे है। इनका जन्म संवत 1913 विश्वत और देहावसान सन नाइन संवत 1977 विश्वत में हुआ था। देश की स्वतंत्रता के लिए ये कई बार जेल गए। जेल में इन्होंने श्रीमद् भागवत गीता की व्याख्या की, जो कि गीता रहस्य के नाम से सुविख्यात है, और इनके द्वारा आरंभ किया गया गणेश उत्सव महाराष्ट्र में आज भी बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। तो छात्रों, आप सभी जान गए कि बाल गंगाधर तिलक किस तरह से प्रख्यात सुविख्यात थे हमारे देश में, और ये जो थे पंजाब केसरी के नाम से भी जाने जाते थे।
तो छात्रों आइए देखते हैं गद्यांश को पंजाब केसरी के ऊपर लिखा गया। गद्यांश है लोकमान्यों से लेकर पूर्ण रूपेणा भवत तक। तो ध्यान से सुनिए। लोकमान्यो बाल गंगाधर तिलको नाम मनीषी भारतीय स्वातंत्र्य युद्ध से प्रमुख सेनानी से, सेनानी अन्वश्यतम आसीत। क्या बोल रहे हैं कि लोकमान्यो बाल गंगाधर तिलको यानी लोग यहाँ संधि है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलकः, तो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का नाम मनीषी भारतीयों मनीषी भारतीयों मनीषी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख सेनानी अन्वेष्यतम आसीत। यानी लोकमान्य मनीषी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का नाम भारत की स्वतंत्रता संग्राम में अद्वितीय था। ठीक है, मतलब वो मनीषी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख अद्वितीय सेनानी थे। बाला इति वास्तविकम तस्याभिधानम, यानी बाला जो था वह जो था उनका वास्तविक नाम था, मतलब सही नाम उनका बाल था। और तस्याभिधानम में संधि है तस्य प्लस अभिधानम, तो इनका वास्तविक नाम बाल था। पितुर अभिधानम गंगाधरा इति वंशश्च तिलका एवंच बाल गंगाधर तिलका। तो पिता का नाम क्या था? गंगाधर, तो इसलिए बाल गंगाधर हो गए। और वंश क्या था? तिलक, तो इसलिए यहाँ के महाराष्ट्र के नियम के अनुसार उनका नाम पिता और वंश के साथ जोड़कर क्या हो गया? बाल गंगाधर तिलकः। तो यह उनका पूरा नाम हो गया। ठीक है छात्रों, तो वो क्या कह रहे हैं कि पिता का नाम गंगाधर और वंश तिलक था, इस प्रकार बाल गंगाधर तिलक इनका संपूर्ण नाम अभिधानम यानी संपूर्ण नाम था। किंतु लोकमान्य विरोधे नासो विशेषेण प्रसिद्धा, किंतु यानी किंतु लोकमान्य यानी लोकमान्य विरोधनासो, यहाँ संधि है विरुदेन प्लस असो, यानी वे लोकमान्य की विशेषण प्रसिद्धा यानी उपाधि से विशेष प्रसिद्ध थे। तो उनका क्या था छात्रों कि पितुर अभिधानम गंगाधर इति वंशस्य तिलका, यानी पिता का नाम था गंगाधर और वंश तिलक था, इस कारण उनका संपूर्ण अभिधानम क्या था? पूरा नाम था बाल गंगाधर तिलक। किंतु लोकमान्य की उपाधि से वो विशेष रूप से प्रसिद्ध थे। यद्यप्यस्य संधि है यदि प्लस अपि प्लस अस्य। जन्म नाम केशव राव, यानी जन्म का नाम जो था वो केशव राव था, आसीत यानी था, तथापि यानी फिर भी लोकस्तम बलवंतम बलवंत राव इत्यभिधेया एव ज्ञातवान, किंतु फिर भी लोग उन्हें क्या कहते थे? लोकस्तम यानी लोग उन्हें कहते थे बलवंत राव, यानी बलवंत राव इस नाम से एव ज्ञातवान यानी जानते थे। यदि भी उनका बचपन का नाम केशव राव था फिर भी लोग उन्हें बलवंत राव के नाम से जानते थे।
एष महापुरुषस्य त्रयोदशाधिकन वद शत में विक्रमाब्दे आषाढ़ मासे कृष्ण पक्षे षष्ट्याम तिथौ सोमवासरे महाराष्ट्र प्रदेशे रत्नगिरी मंडलांतर्गत चिरवल संज्ञ के ग्रामे जन्म लेभे। तो एष महापुरुषस्य पुरुषः यानी यह महापुरुष त्रयोदशाधिक नौ दश शत में यानी नाइनटीन थर्टी थर्टीन विक्रमाब्दे यानी विक्रम संवत में आषाढ़ मासे यानी आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष यानी कृष्ण पक्ष में षष्ठ्याम तिथौ यानी छह तारीख को सोमवार यानी सोमवार के दिन सोमवार के दिन महाराष्ट्र प्रदेश है यानी महाराष्ट्र प्रदेश में रत्नगिरी मंडल मंडलांतर्गत यानी रत्नगिरी जिले के अंतर्गत चिरवल नामक गांव संघ के यानी गांव में ग्रामीण यानी गांव में जन्म लेवे यानी उत्पन्न हुआ था। तो ये क्या था छात्रों, ये जो पुरुष थे संवत 1913 में आषाढ़ कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को सोमवार को महाराष्ट्र प्रांत के रत्नगिरी जिले के चिरवल नामक गांव में उत्पन्न हुए थे। और चित पावना दक्षिणात्य ब्राह्मण कुलोत्पन्न पितुर्नामा श्री रामचंद्र गंगाधर राव आसीत। चित पावन यानी चित पावना, दक्षिणात्य यानी दक्षिणात्य ब्राह्मण कुलस कुलोत्पन्न यानी दक्षिण के ब्राह्मण कुल में उत्पन्न होने के कारण पितुर्नामा यानी पिता का नाम श्री रामचंद्र गंगाधर राव इत्यासीत यानी रामचंद्र गंगाधर राव था। तो छात्रों वो क्या कह रहे हैं कि चित पावन दाक्षिणात्य ब्राह्मण कुल में उत्पन्न पिता का नाम श्री रामचंद्र गंगाधर राव था। स कुशलो अध्यापका आसीत यानी वह जो थे रामचंद्र गंगाधर राव वो कुशल अध्यापक थे। संधि हो रही है कुशलापस अध्यापका। गंगाधरा स्वपुत्रम तिलकम बाल्ये एव गणितम Marathi भाषा संस्कृतंच चा पाठयत यानी गंगाधरा स्वपुत्रम यानी कुशलोध्यापक रामचंद्र गंगाधर ने स्वपुत्रम तिलकम यानी अपने पुत्र तिलक को भी बाल्य यानी बचपन से ही गणितम यानी गणित, Marathi यानी Marathi और संस्कृतंच यानी Sanskrit भाषा को पाठ्यत यानी पढ़ा दिया था। तो गंगाधर जी ने अपने पुत्र को बचपन से ही गणित, Marathi और भाषा और Sanskrit को पढ़ा दिया था। श्रीमती पार्वती बाई परम सुशीला पतिव्रत धर्म परायणा ईश्वर भक्ता सूर्योपास्यांच पासनायांच रता बभुव येनाया बालस तेजस्वी बभुव इति जनाश्चवादन। यानी श्रीमती पार्वती बाई यानी इनकी माता जो थी श्रीमती पार्वती जी वो भी कैसी थी, परम सुशीला यानी बहुत सुशील थी और पतिव्रत धर्म परायणा यानी पति के व्रत का धर्म का परायण करने वाली और ईश्वर भक्ता यानी ईश्वर की भक्ति करने वाली और सूर्य की उपासना में दिन रात लगी रहती थी। ये नायम यानी जिसके कारण ही बालह यानी बालक तेजस्वी बभुआ यानी बच्चा जो था कौन, बालक तिलक, वो क्या था, तेजस्वी हुआ था। जनाश्चवादन यानी लोगों का यह कहना था। लोगों का क्या कहना था कि इनकी माता श्रीमती पार्वती जी परम परम सुशीला पतिव्रत ईश्वर भक्ति और सूर्य की उपासना में लगी रहती थी, जिससे यह बालक जो है वो तेजस्वी हुआ, ऐसा लोग कहते थे। अस्य कार्य क्षेत्र महाराष्ट्र प्रदेशे विशेषणा आसीत्। इनका जो कार्य क्षेत्र था किसका, बाल गंगाधर तिलक का जो कार्य क्षेत्र था वो विशेषणास्ति आसीत या संधि विशेषण विशेषण प्लस आसीत। तो यह विशेष रूप से महाराष्ट्र प्रदेश है यानी महाराष्ट्र प्रदेश ही था, मतलब ये महाराष्ट्र में ही काम करते थे। सह महाराष्ट्र उग्र राष्ट्रीयताया जन्मदाता वर्तते स्म, यानी सा यानी वे महाराष्ट्र यानी महाराष्ट्र में उग्र राष्ट्रीयताया यानी उग्र राष्ट्रीयवाद में जन्मदाता वर्तते स्म यानी जन्मदाता थे, यानी वे महाराष्ट्र के उग्र में उग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता थे। तिलको महाराष्ट्र नव युवकेषु देशभक्ति आत्म बलिदान आत्मत्याग से भावना जनितो देश हितायानेकानि कार्याणि संपादितवान। तो उनके पिता क्या थे छात्रों, वो विशेष रूप से महाराष्ट्र में कार्य करते थे और उनका कार्य क्षेत्र महाराष्ट्र था और वो महाराष्ट्र के राष्ट्रीय, राष्ट्रीय उग्रवादी के जन्मदाता भी थे। तो इसलिए तिलक बालक जो थे वो भी क्या थे, तिलक को ने महाराष्ट्र नवयुवकेशु यानी तिलक ने महाराष्ट्र के नौजवानों में देशभक्ति आत्म बलिदान यानी देशभक्ति और आत्म बलिदान और आत्मत्याग यानी खुद को त्याग की भावना को जनितो यानी लोगों में देश हिताय नैकानी यानी देश के हित के लिए अनेकानी कार्याणि संपादितवान यानी अनेकों कार्यों को संपादित किया। तो छात्रों तिलक ने महाराष्ट्र के नौजवानों में देशभक्ति आत्म बलिदान और आत्मत्याग की भावना को उत्पन्न करने के लिए देश हित के लिए अनेक कार्यों को पूरा किया। तस्य स्वभावा धीरः गंभीरा निर्भयश्चासीत् यानी तस्य यानी बाल गंगाधर तिलक का स्वभाव यानी स्वभाव धीर गंभीर यानी धीर और गंभीर और निर्भीक आसीत यानी निर्भीक था यानी वो निडर थे, किसी से डरते नहीं थे। तस्य जीवने यानी उनका जीवन में, उनके जीवन में वीरम मराठाम यानी मराठों का प्रभाव यानी प्रभाव पूर्ण रूपेण भवत यानी पूर्ण रूपेण से था, पूर्ण रूप से था। तो उनके जीवन में मराठों का प्रभाव जो था वो पूर्ण रूप से भरा हुआ था। तो छात्रों इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है।
आज के इस अंश में आपने जाना कि बाल गंगाधर तिलक किस प्रकार से अपने तेजस्वी हुए, क्योंकि उनकी माता जो थी वो परम सुशीला, पतिव्रत धर्म का पालन करने वाली और साथ ही साथ सूर्य की उपासना की करने वाली और ईश्वर भक्ति में लीन रहने वाली थी, जिसके कारण वो बहुत तेजस्वी और बुद्ध बलशाली हुए और निडर हुए। तो छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में आप अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।